आज मैं आपको बहुत ही स्वादिष्ट methi ka paratha परतदार बनाना बताऊंगी। आप ये देख रहे हैं परतदार पराठा बनाने पे क्या होता है ना कि वो अंदर से बहुत ही अच्छे से पका होता है, ऊपर से बिल्कुल क्रिस्पी होता है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट होता है। और ऐसा पराठा खाने में बहुत ही सोंधा सोंधा और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप इस सीज़न में तो पालक, मेथी ये सब बहुत ही आराम से मिल रही है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही हेल्दी होता है, ये बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। तो आप इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हो और बनता तो इतना जल्दी कि पूछिए नहीं। देखिए, आप सबसे पहले जो बाज़ार से मेथी लाते हैं ना, उसकी गड्डी को जहाँ से आपको लगता है कि मुलायम है वहीं से कट कर दीजिए सीधे चक्कू से। उसके बाद भी अगर आपको लगता है कि छाटने की ज़रूरत है तो ठीक है, नहीं तो उतना सही होता है। बस आपको जहाँ से लग रहा हो कि मुलायम है वहीं से पूरा सीधे कट कर दीजिए, छाटना नहीं पड़ेगा। अच्छे से धो लीजिएगा तीन चार बार। उसके बाद आप एकदम बारीक बारीक कट कर लीजिएगा। आप देख रहे हैं जैसे मैं कट कर रही हूँ। देखिए, बहुत बड़ी बड़ी साइज़ में मत कट कीजिएगा, नहीं तो फिर पराठा बनने के बाद बहुत बड़ा बड़ा दिखता है तो अच्छा नहीं लगता। ये एक गड्डी बड़ी साइज़ की गड्डी थी मेथी को मैं धुलकर अच्छे से कट कर ली हूँ। इसके लिए यहाँ पर आप देख रहे हैं एक कटोरी में गेहूं का आटा ले ली हूँ। इसमें एक चम्मच अजवाइन को क्रश करके डाल दूँगी। अजवाइन का फ्लेवर पराठे में बहुत अच्छा लगता है। और ये देख रहे हैं बारीक कटी हुई हरी मिर्च है और ये मेथी डाल देंगे इसमें। बस मेथी पत्ती डालकर आप अच्छे से इसका आटा लगा लीजिएगा। यहाँ पर चौथाई चम्मच लगभग नमक डाल रहे हैं, नमक स्वादानुसार डालना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आप एक सॉफ्ट डो लगा लीजिएगा। जैसे हम लोग रोटी का आटा लगाते हैं ना, बस वैसे ही लगाना है। बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना, बहुत ज़्यादा लूज़ भी नहीं रखना है। तो आप ये देखना जैसे बिल्कुल रोटी के आटे के जैसा इसे एक सॉफ्ट डो लगकर तैयार हो गया है। इसमें कोई मोयन नहीं देना है, क्योंकि इसमें मोयन नहीं दे, देना होता, हम बेलते समय ही लगाएंगे ताकि परतदार हमारा पराठा बनकर तैयार हो। देखिए, methi ka paratha आप सर्कल शेप में भी बना सकते हैं और आप तिकोना शेप में भी बना सकते हैं। लेकिन जब आप सर्कल शेप में बनाते हैं ना, तब फिर आपको उसमें ऊपर पराठा परतदार नहीं बनता। खाने में अच्छा वो भी लगता है, बहुत टेस्टी लगता है, लेकिन वो परतदार नहीं होता। लेकिन आप चाहते हैं कि बिल्कुल परतदार, ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट पराठा बनाएं, तब आप ऐसे एक परत लेयर पे तेल लगाइए, फोल्ड कर दीजिए, फिर तेल लगाइए, फोल्ड कर दीजिए, उसके बाद तिकोना पराठा बेल लीजिए। ऐसा पराठा बहुत ही टेस्टी बनता है, बिल्कुल परतदार, अंदर तक अच्छे से पक जाता है, सिक जाता है। उसकी पत्तियां भी पूरी अच्छे से पककर उसमें एक अच्छा सोंधापन आ जाता है। तो आप पतला पतला बेल लीजिए ऐसे।
तो मैं चलिए आपको सेक कर दिखाती हूँ। जब भी आप पराठा बनाया कीजिए ना, हाई फ्लेम पर पराठा कभी मत बनाया कीजिए, नहीं तो ऊपर से पक जाता और अंदर से अच्छे से नहीं पक पाता। तो आप ये देख रहे हैं, एक बार पलटने के बाद ही तेल लगाया जाता। ऊपर से पहली बार में ही तेल कभी पराठे में नहीं लगाया जाता। जब एक साइड में पक जाए तो पलटने के बाद तेल लगाइए। आप तेल, बटर, घी जिसमें चाहे उसमें पराठा बना सकते हैं, लेकिन मैं तो ठंडी के सीज़न में सिर्फ सरसों का तेल इस्तेमाल करती हूँ, क्योंकि सरसों का तेल हमारे घर का होता है और हमारे घर में सिर्फ सरसों का तेल या देसी घी, यही दो चीज़ इस्तेमाल ही किया जाता है। रेयरली रिफाइंड ऑयल इस्तेमाल किया जाता है। तो आप देखते होंगे मेरे सारे वीडियो में बहुत सारे तरीके के पराठे वीडियो डाल चुकी हूँ। gobhi ka paratha, moolikaparatha, मेथी के पराठे का दूसरी तरह सर्कल शेप वाला, सब में मैं सरसों का तेल भी इस्तेमाल करती हूँ। उसका कारण भी है, सरसों के तेल का बना हुआ पराठा ना बहुत टेस्टी लगता है। अगर आप कभी नहीं बनाते हो, सिर्फ घी या बटर में ही बनाते हैं, तो एक बार सरसों के तेल में बनाइए, बहुत टेस्टी बनता है। और ठंडी के सीज़न में तो सरसों की तासीर, सरसों के तेल की तासीर गर्म होती है। अगर किसी को सर्दी जुकाम खांसी कुछ भी तो भी कोई परहेज़ नहीं, आप आराम से बनाइए, सभी लोग एंजॉय कर सकते हैं। बस उलट पुलट कर आप इसे अच्छे से कुरकुरा होने तक सेक लीजिए। आप देख रहे हैं ना कितना अच्छा पराठा बनकर तैयार हो रहा है। हल्का हल्का फूल भी रहा है, क्योंकि आटा मैं लगभग आधा घंटा पहले ही लगा कर रख दी थी। बस उलट पुलट कर आप अच्छे से सेक लीजिएगा। सेकने में थोड़ा टाइम लगता है। देखिए अगर आप हाई फ्लेम पर बनाएंगे तो, तो टाइम नहीं लगेगा, लेकिन फिर वो पराठा अच्छे से पक्का नहीं होता है। इसलिए जब भी, भी पराठा बनाइए फ्लेम को मीडियम ही रखिए, बिल्कुल हाई तो कभी मत कीजिए। बस उलट पुलट कर एक अच्छा पराठा बना, बनकर तैयार हो गया है। मैं दबा दबा कर जिस जिस साइड कम पका रहता है पका लेती हूँ, ताकि कहीं से भी पराठा कच्चा ना रहे। तो आप ये देख रहे हैं एकदम पका पका पराठा अच्छे से ऊपर से एकदम क्रंची लगता है और लेयरदार। आप इसकी लेयर्स देखिए, ऐसे पराठे ना खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो आप अपनी मनपसंद चटनी, हरी चटनी, टोमेटो सॉस, अचार, चाय जिसके साथ चाहे एंजॉय करें। आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करके ऑल पे टिक कर लीजिएगा, ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास मिले। आज मैं आपको बहुत ही टेस्टी एकदम खस्तेदार हरी मटर की कचौड़ी बनाना बताऊंगी। मटर के सीज़न में मटर का पराठा, मटर की कचौड़ी, ये सब नाश्ते में मिल जाए तो बात ही क्या है, बहुत ही झटपट बन भी जाता है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बताते हैं इसे हम कैसे बनाए हैं। इसके लिए आप ये देख रहे हैं फ्रेश मटर ले लिए हैं। ये मटर लगभग डेढ़ पाव होगी।
और यहाँ पर एक कटोरी आटा गेहूँ का ले लिए हैं और उसमें डेढ़ चम्मच देसी घी का मोयन देंगे। देखिए, अगर आपको खस्तेदार कचौड़ी बनाना है तब आपको मोयन देसी घी का देना। देसी घी के मोयन दिए हुए से बहुत ही खस्तेदार, चाहे हम समोसा का मसाला बनाए चाहिए ना, अगर हम देसी घी का मोयन देते हैं तो बहुत अच्छा बनता है। तो आटा लगाकर आधा घंटा पहले ही रख दीजिए। दूसरी सबसे ज़रूरी चीज़, आप मसाला तैयार कर लीजिए। मसाले के लिए आप तीन चम्मच खड़ी धनिया, दो चम्मच सौंफ, एक चम्मच जीरे को लो फ्लेम पर अच्छे से खुशबू आने तक भून लीजिए। ये देखिए भुन गया। उसके बाद ठंडा हो जाए तब मिक्सर जार में भरकर दरदरा पीस लीजिएगा। बस जब तक वो ठंडा हो रहा है, एक बड़े चम्मच सरसों के तेल में कम से कम पंद्रह लहसुन की कलियाँ और दो, ये फ्रेश मिर्च है लेकिन इसका कलर रेड हो गया है, और एक चम्मच, छोटा चम्मच था हींग का तड़का लगाकर बस अब इसमें मटर डाल देंगे। इस सीज़न में मटर की कचौड़ी, मटर का पराठा, मटर की टिक्की, निमोना, ये सब चीज़ें बहुत टेस्टी लगता है, ज़रूर बनाना चाहिए। मटर बहुत ही हेल्दी होता है। तो आप ये देख रहे हैं यहाँ पर एक चम्मच नमक और एक चम्मच चीनी डाल रहे हैं। आप सोच रहे होंगे चीनी क्यों डाल रहे हैं, चीनी इसलिए डाला जाता है, इससे मटर की मिठास को वो बढ़ा देता है और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इससे। अगर आपकी मटर बहुत ही मीठी है, बहुत ही मुलायम है, तब आप स्किप कर सकते हैं, वरना एक चम्मच चीनी तो आप ज़रूर डालिएगा। उसके बाद लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनट मिनट तक ढककर पकाइए, पक जाएगा। ठंडा होने के बाद मिक्सर जार में भरकर पीस लीजिए। मिक्सर जार में नहीं पीसना चाहते हैं तो आप जो सिलबट्टा होता है ना गांव में, उसमें पीस सकते हैं। तो देखिए मेरा मसाला भी पीस चुका है। मिक्सर जार में पीसने पर क्या होता है कि ये देखिए कुछ दाने बच जाते हैं जिन्हें आप निकाल लीजिए और फिर सेकंड बैच में जब हम पीसते हैं उसमें पीस दीजिए। आप हाथ से ही ऐसे दबा दीजिए तब भी मैश हो जाते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा दाने नहीं मतलब निकलते हैं बस। और आपको इसको एकदम फाइन नहीं बनाना है, हल्का दरदरा रखना है। आप ये देख रहे हैं। और मसाले को भी हल्का दरदरा रखना है और ऊपर से लाल मिर्च पाउडर डाल दे रहे हैं। आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं और छौंकते समय ही मिर्ची की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। बस आप ऐसे बॉल्स बना लीजिए। उसके बाद बॉल्स बनाइए या सीधे चम्मच से रखिए, इससे कोई मतलब नहीं है। तो ये देखिए मैं कचौड़ी आपको बनाकर दिखा रही हूँ। सबसे पहले आप ऐसे कटोरी जैसे आटे को बना लीजिए और इसमें आप ऐसे भर लीजिए, चाहे बॉल्स बना के भरिए चाहे, लेकिन एक चीज़ है, अगर मटर का पराठा, मटर की कचौड़ी बनाते समय ना आप अच्छे से भरा कीजिए, क्योंकि बहुत ही अच्छा होता है, ये फटता ही नहीं है। आप इसका पराठा बनाएंगे ना तो भी नहीं फटेगा। बस आप ऐसे गोला गोला कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा आटा है तब आप निकाल दीजिए, और अब लगता है कि बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं है तब आप उसी में दबा दीजिए।
बस आप हाथ से ऐसे प्रेस कीजिए। देखिए जब भी आप मटर की कचौड़ी बनाइए ना, बहुत साइज़ में बहुत छोटी मत रखिए। जैसे बीकानेर की कचौड़ी मिलती है ना, बड़ी बड़ी मसाला कचौड़ी, एकदम वैसे उसी साइज़ में बनाइए। अच्छे से भरकर बनाइए, ज़रा सा भी फूटता नहीं है। बस मैं आपको दो बनाकर दिखा दे रही हूँ। बहुत ही टेस्टी कचौड़ी इसकी बनकर तैयार होती है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस सीज़न में तो ज़रूर से ट्राई करना चाहिए, मटर ज़्यादा से ज़्यादा खाना चाहिए। अब तो सस्ती भी हो गई है। देखिए आप अगर मसाला इसमें दबा दबा कर अच्छे से भरेंगे तभी कचौड़ी अच्छी लगेगी। थोड़ा थोड़ा भरेंगे तब इतनी अच्छी नहीं लगेगी, तो इसलिए ज़रूर अच्छे से भरिएगा। तो आप देख रहे हैं ना, मैं आपको जल्दी जल्दी दो बनाकर दिखा दे रही हूँ। तो ये देखिए एकदम अच्छे से भरा हुआ है। तेल में पहले ही रख दी थी, गर्म हो गया है। अब इसमें छान लेंगे। एकदम फूली फूली खस्तेदार कचौड़ी बनकर तैयार हुई है। देखिए अगर आप खस्तेदार कचौड़ी बनाना चाहते हैं तो आधा घंटा पहले देसी घी का मोयन देकर ज़रूर से रख दीजिएगा, तभी आपकी कचौड़ी फूली फूली और खस्तेदार बनकर तैयार। आप ये देख रहे हैं ना कितनी फूली फूली बनी है। कचौड़ी को आप एकदम खर काढ़िएगा तभी खाने में ज़्यादा अच्छी लगेगी। बिल्कुल खस्तेदार कचौड़ी बनकर तैयार हो गई है। मैं आपको यहाँ पर दो कचौड़ी छान कर दिखा दे रही हूँ। सेम स्टाइल से सारी कचौड़ियाँ छान लेनी है। तो ये देख रहे हैं ना, मोयन देने की वजह से ही एक खस्तेदार बनकर तैयार हुई है। तो बस आप अपनी मनपसंद चटनी के साथ, हरी चटनी, टमाटो सॉस या टमाटर की मीठी की चटनी के साथ एंजॉय करें। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय। आज मैं आपको बहुत ही स्वादिष्ट जोधपुर की फेमस ये हरी मिर्च की पकौड़े बनाना बताऊंगी। बहुत टेस्टी बनकर तैयार होते हैं और इस सीज़न में ये मिर्च जो है ना हर जगह मिल रही है, तो आप इस मिर्च की पकौड़ी ज़रूर बनाइए, बहुत टेस्टी बनती है। तो चलिए बताते हैं स्वादिष्ट टेस्टी क्रिस्पी पकौड़ी कैसे बनाए हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर आधा किलो ये मिर्च है, इसे अच्छे से धुल ली हूँ, पोंछने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस डेढ़ कप के लगभग यहाँ पर बेसन ली हूँ, उसे अच्छे से छान लेंगे ताकि उसमें लम्स ना रहें। फिर इसमें कुछ मसाले ऐड कर लेने हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं बनाए हूँ, लेकिन बहुत ही क्रिस्पी क्रंची बनकर तैयार हुई थी। तो बस आप देख रहे हैं, नमक डाल दी, हल्दी डाल दी और थोड़े से लाल मिर्च पाउडर डाल दी। आप चाहें तो हरे मिर्च डाल सकते हैं। और यहाँ पर थोड़ा सा सब्जी मसाला डाल दी। फेंटने के बाद बारीक कटी हरी धनिया डाल देंगे। आप चाहें तो अजवाइन भी डाल सकते हैं एक चम्मच क्रश करके, लेकिन मैं नहीं मैं नहीं डाली हूँ। आप चाहें तो डाल सकते हैं, उससे स्वाद थोड़ा और अच्छा आएगा। मैं चाहती थी बिना अजवाइन को बनाए, देखिए कैसा स्वाद आता है, लेकिन बहुत टेस्टी बना था। तो बस अगर आप देखिए एक घंटा पहले अगर आप इसे भिगा कर रखेंगे और अच्छे से फेंट लेंगे तो आपको कोई इनो या बेकिंग पाउडर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आप तुरंत बनाना चाहते हैं तो आप आधा चम्मच बेकिंग पाउडर डालिए, बस तुरंत फूली फूली पकौड़ी बनकर तैयार हो जाएगी। मैं इसमें कोई बेकिंग पाउडर नहीं डाली हूँ क्योंकि मैं लगभग आधे घंटे से ज़्यादा, लगभग पैंतालीस मिनट इसे भिगा के रखी थी तो अपने आप ही फुली फुली बनी है। हाँ, लेकिन अगर आप चाहते हैं और भी फुली फुली बने तब आप बेकिंग पाउडर डाल सकते हैं। तो बस आप तेल, सरसों के तेल, रिफाइंड ऑयल जिसमें चाहें उसमें मीडियम फ्लेम पर छान लीजिए। आप ये देख रहे हैं ना, बहुत टेस्टी लगती है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप उधर आप इस पकौड़ी को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए ऊपर से चाट मसाला, चाट मसाला ना हो तो अमचूर पाउडर और लाल मिर्च का मतलब उसको छिड़किए ज़रूर, ताकि बहुत अच्छा लगता है। अगर आप उस पर चाट मसाला ऊपर से छिड़के रहेंगे ना तो आप चटनी ना भी खाइए तो भी ये पकौड़े बहुत अच्छे लगते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं हूँ रोली, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Jeera Kitchen में। आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी गोभी की पकौड़ी की रेसिपी लेकर आया, जो बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो आप भी अगर गोभी की सब्ज़ी, gobhi ka paratha खा के ऊब चुके हैं तो एक बार इस बहुत ही टेस्टी पकौड़ी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं एक मीडियम साइज़ की मैं गोभी ले ली हूँ। गोभी जो आप भी आप पकौड़ी के लिए लीजिएगा, एकदम फ्रेश गोभी लीजिएगा और ऊपर से जो काले काले बोरा के जो दरार लग जाती है उसे आप अच्छे से चक्कू से स्क्रैच कर लीजिएगा। देखिए गोभी के ऐसे पीसेस निकाल लीजिए, छोटे पीसेस मत कीजिएगा, बड़ी ही पीसेस निकालेंगे तो पकौड़ी की साइज़ बहुत ही अच्छी बनेगी। तो देखिए उसके बाद ये जो उसमें डंठल सी लगी रहती हैं, पत्तियाँ लगी रहती हैं ना, आप उन सबको अच्छे से पूरा निकाल दीजिए, देख लीजिए कोई कीड़ा ना हो। उसके बाद आप इसे उबाल लीजिए हाई फ्लेम पर कम से कम पाँच मिनट तक। उतने में गोभी अच्छे से पूरा सॉफ्ट हो जाएगी। उधर वो पक रहा है तब तो इधर हम मसाला तैयार कर लेते हैं। देखिए बेसन छान कर ले लिए हैं, अजवाइन एक चम्मच डाल दी, हल्दी डाल दी, नमक डाल दी, बस। और यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। आप लाल मिर्च पाउडर नहीं डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पर हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। आप चाहें तो बारीक कटी हुई हरी धनिया भी डाल सकते हैं, मैं हरी धनिया नहीं डाली हूँ। बस आप इसको अच्छे से मिला कर एक गाढ़ा घोल तैयार कर लीजिए। देखिए अगर आप एक घंटा पहले इसे भिगा कर रख देंगे ना तो आपको कोई इनो, कोई बेकिंग पाउडर, ये सब कुछ नहीं डालना पड़ेगा और आपकी पकौड़ी बहुत ही फूली फूली बनकर तैयार होगी। तो आप ये देख रहे हैं पाँच मिनट हो गया, गोभी मेरी पक गई है। अब इसे किसी छन्नी वाली थाली में ऐसे निकाल लीजिए। बस ये गोभी पूरी तरह से सॉफ्ट हो चुकी है, मैं आपको दिखा रही हूँ। तो अब ये देखिए पूरी तरह से सॉफ्ट हो गई है। मैं बारीक कटी हुई हरी धनिया भी डाल दे रही हूँ यहाँ पर।
देखिए धनिया के पत्ते डालने से ना जब पकौड़ी बनकर तैयार होगी तो एक ऊपर से ग्रीन ग्रीन सा रहेगा तो ज़्यादा देखने में अच्छा लगेगा और टेस्ट भी बढ़ेगा, तो इसलिए मैं सोची डाल दूँ। मैं देखिए उसको ऐसे बेसन में डिप कीजिए गोभी को और मीडियम हॉट तेल में, सरसों के तेल में आप छान लीजिए। एक तरफ जब पक जाए तब आप उलट पुलट कर इसे दूसरी तरफ पका लीजिए। आप इसे बिल्कुल क्रिस्पी होने तक पका लीजिए। तो आप ये देख रहे हैं ना, मेरी गोभी की पकौड़ी एक बैच बनकर तैयार हो गया है। इतनी गोभी के पकौड़े में ना कम से कम चार लोग बहुत ही आराम से खा सकते हैं और कितनी जल्दी बन जाती है। आप ये देखिए, उधर आप रख दीजिए, होता रहे आपकी पकौड़ी, मतलब गोभी पकती रहे और इधर आप मसाला तैयार कर लीजिए बस। और आप तुरंत बनाना चाहते हैं ना तो बस आप आधा चम्मच बेकिंग पाउडर या एक इनो डालिए, आपकी गोभी बहुत ही फुली फुली बनकर तैयार होगी। हाँ, ऊपर से चाट मसाला और लाल मिर्च पाउडर छिड़कना बिल्कुल ना भूलिए और थोड़े से मिर्च भी तल लीजिए तेल में। इस ये इतनी टेस्टी पकौड़ी बनकर तैयार हुई थी ना कि इसके साथ किसी सॉस की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। ये ऐसे जो ऊपर से चाट मसाला, लाल मिर्च पाउडर और ये तली हुई मिर्च ना, इसके साथ ही बहुत अच्छी लग रही थी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं हूँ रोली, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Jeera kitchen में। आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी स्टफ्ड मूली के पराठे की रेसिपी लेकर आई हूँ। मूली के सीज़न में तो moolikaparatha ना बने ऐसा हो नहीं सकता, सभी को पसंद आता है, बहुत ज़्यादा पसंद आता है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस समय मार्केट में तो बड़ी बड़ी मूलियाँ आने लग गई हैं, तो मैं तो आपको बस अभी तीन मूली का बनाकर दिखा रही हूँ। तीन मूली में कम से कम छः पराठे बहुत ही आराम से बन जाते हैं। तो ये मत सोचिए कि बहुत थोड़ी मूली है तो कितना बनेगा। इतनी मूली में छः पराठे बहुत ही आराम से बन जाएंगे। तो आपको सबसे पहले मूली को अच्छे से धुलकर छील लीजिए। छीलने के बाद आप ये देख रहे हैं, इसे कद्दूकस कर लीजिए। मीडियम साइज़ वाला जो होल होता है ना, उससे आप कद्दूकस कीजिए, ना बहुत बड़े वाले से ना बहुत छोटे वाले से। तो आप ये देख रहे हैं, सारी मूली को मैं कद्दूकस कर ली हूँ। moolikaparatha बहुत लोगों को पसंद आता है, बहुत लोगों को नहीं पसंद आता, लेकिन अगर आप मेरे तरीके से बनाएंगे ना तो आज के बाद ऐसा हो नहीं सकता कि आपको moolikaparatha पसंद आए। सबसे पहले आप, आप देख रहे हैं ना, इसका सारा पानी ऐसे निकाल दीजिए, क्योंकि भरवा moolikaparatha बनाने में अगर पानी नहीं निकालेंगे ना तो फिर बहुत ज़्यादा मतलब बन ही नहीं सकता। बिना पानी निकाले तो असंभव है इसको बनाना। मतलब पानी तो निकाल दीजिए। अब पानी निकालने के बाद आप ये देख रहे हैं एकदम सूखा सूखा हो गया है।
अब मैं आटा लगा लेती हूँ। आटा लगाने के लिए ना जो पानी हम उसका निकाल कर रखे हैं मूली का ना, उसे फेंकना नहीं है, क्योंकि सारा फ्लेवर तो उसी में है, उसी पानी से हमें आटा लगा लेना है। उसके बाद जो एक्स्ट्रा पानी डालना वही डालना। मैं कोई अजवाइन या घी यहाँ पर नहीं डाल रहे हैं। अगर आप चाहते हैं अजवाइन या घी का मोयन देना तो आप डाल सकते हैं। लेकिन ठंडी के सीज़न में इतनी ज़्यादा बार पराठा बनता है, लगभग रोज़ ही नाश्ते में पराठा बनता है, तो मैं इसलिए जहाँ स्किप कर सकती हूँ वहाँ स्किप कर देती हूँ। लेकिन अगर आप नहीं चाहते, आप चाहते हैं कि बिल्कुल आपका खस्तेदार पराठा बने, तो आप अजवाइन और लगभग डेढ़ चम्मच देसी घी या रिफाइंड ऑयल का मोयन दे सकते हैं। तो आप देख रहे हैं बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल देंगे। हरी धनिया थोड़ी अच्छी क्वांटिटी में डालना है और आधा चम्मच चाट मसाला और लगभग तीन चार पिंच के बराबर ये लगभग हल्दी है, इसे डाल देंगे। सबको डालकर अच्छे से मिला देंगे और तीन ही पिंच किलो और लाल मिर्च पाउडर है। देखिए लाल मिर्च पाउडर आप चाहें तो स्किप करके हरी मिर्च डाल दें, मैं हरी मिर्च भी डाली हूँ और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर भी डाली हूँ। देखिए नमक आपको यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं डालना है, ये गलती मत कीजिएगा। अगर आपने नमक डाल दिया तो इसमें से पानी रिलीज होगा और फिर आपका पराठा बनते समय ज़रूर फटेगा, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो आप ये देखिए सबसे पहले एक बड़ी साइज़ की, जब भी आप स्टफ्ड भरवा पराठा, स्टफ्ड पराठा बनाइए ना, बहुत छोटा छोटा मत बनाइए, अच्छे से भरिए, बड़ा बड़ा बनाइए। जहाँ लोगों को तीन खाना है दो खाएंगे, लेकिन एकदम अच्छे से भर भर कर बड़े बड़े बनाइए तो अच्छा लगता है। तो आप देख रहे हैं ना, पहले उसे आप ऐसे फैला लीजिए, कटोरी के शेप में बना लीजिए, उसके बाद अच्छे से भरिएगा, क्योंकि भरवा पराठा जब अच्छे से भरा होता है तभी अच्छा लगता है। तो आप देख रहे हैं अंगूठे से ऐसे दबाकर ऐसे प्रेस कर दीजिए, जो एक्स्ट्रा आटा है आप उसे निकाल दीजिए। बस आप नमक, हाँ नमक अभी दिखा नहीं पाई, लेकिन नमक जब आप कट, आटे की कटोरी में मतलब भर लीजिए मूली को, मूली के मसाले को, तब आप उसी में एक चुटकी हाथ से नमक डालकर, मतलब उसी भर का, उसी एक पराठे भर का नमक डालकर हाथ से ऐसे ऐसे मिला लीजिए, ताकि कोई दिक्कत ना हो। अगर आप पहले मिलाएंगे तो पानी छोड़ेगा, फिर बेलने में दिक्कत। देखिए मैं बहुत अच्छे से भरूँ इसलिए थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो रहा है। अगर आपका चाहते हैं कि आपका पराठा बिल्कुल ट्रांसपेरेंट ना होना तो आप थोड़ा कम भरिए, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, पराठा बहुत ही टेस्टी बनता है, थोड़ा सा दिखता है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो एक बनकर तैयार हो गया। मैं आपको दूसरा भी सेम स्टाइल से बनाकर दिखा रही हूँ। सबसे पहले आप लोई में ऐसे आटा लगाकर फैला लिया कीजिए, कटोरी के शेप में कर लिया कीजिए। अब देखिए दूसरा भी पराठा मैं आपको बनाकर दिखा रही हूँ। देखिए मैं अच्छे से भरी हूँ तो इसलिए थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट बेलते समय हो रहा है।
लेकिन कोई बात नहीं, अच्छे से भरा हुआ पराठा ही तो सबसे ज़्यादा टेस्टी लगता है। कई पराठा मैं आपको इसीलिए बेल कर दिखा दे रहा हूँ। बहुत लोग कहते हैं कि मूली का भरवा पराठा यानी स्टफ्ड पराठा तो बेलते ही नहीं बनता, ऐसा नहीं है। देखिए बिल्कुल बन रहा, अच्छे से बन रहा, बस आप नमक का ध्यान रखिएगा। एक पराठा देखिए जो मैं पहले से ही डाल दी थी, एक तरफ सेक गया है। मैं यहाँ पर सरसों के तेल में बना रहा हूँ, आप चाहें तो बटर घी जिसमें चाहें उसमें बना सकते हैं, लेकिन मैं तो सरसों का तेल ही पराठे में इस्तेमाल करती हूँ, क्योंकि मेरे यहाँ सब लोग सरसों का तेल खाना पसंद करते हैं पराठे में। तो बस मीडियम फ्लेम पर एक उलट पुलट कर दोनों तरफ सेक लीजिए। देखिए अगर आप मोयन दिए होते तब आपका पराठा यहाँ फूला फूला बनता, लेकिन कम तेल खाने की उसके वजह से मैं मोयन नहीं दी, क्योंकि जब मोयन दिया जाता है फिर वो देसी घी का ही दिया दीजिए या रिफाइंड ऑयल का। रिफाइंड ऑयल हम बहुत कम इस्तेमाल करते हैं और देसी घी का नहीं दिए इसलिए क्योंकि बहुत ज़्यादा फैटी हो जाता। तो हम हेल्दी और टेस्टी पराठा बना रहे हैं। सरसों के तेल में कोई भी पराठा हो बहुत अच्छा बनता है। तो मैं आपको देखिए दो सेक कर दिखा दी, तीसरा भी सेक कर दिखा रही हूँ। ये भरवा पराठा बहुत जल्दी बनता है। इस मूली के सीज़न में आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपके बच्चे को, आपके घर के हर मतलब फैमिली के हर सदस्य को ये बहुत पसंद आएगा। और अगर आप चाहते हैं कि moolikaparatha बिना स्टफ्ड बिना भरवा वाला कैसे बनाएं, तो उसका वीडियो ऑलरेडी हमारे यूट्यूब चैनल पर लॉन्ग वीडियो है, आप वहां से देख सकते हैं। तो आप दही, चटनी, अचार, हरी चटनी जिससे मन हो आपका उससे खाएं, एंजॉय करें। बहुत ही टेस्टी पराठा ये बनकर तैयार हुआ है। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करके ऑल पे टिक कर लीजिएगा, ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप मेरे द्वारा बनाई हुई रेसिपी का फ़ायदा उठा सके। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं हूँ रोली, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल jeera kitchen में। आज मैं आपके लिए बहुत ही स्वादिष्ट टमाटर की मीठी चटनी की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाती है और बहुत हेल्दी होती है। जो हम लोग बाज़ार का टमाटो सॉस खाते हैं उससे तो ये बहुत ही अच्छा होता है। चाहे बच्चों को खिलाइए, बच्चों को भी बहुत पसंद आता है, सबको बहुत पसंद आता है और बनता भी बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं ये स्वादिष्ट चटनी कैसे बनाते हैं। तो आप ये देख रहे हैं, पहले मैं चार टमाटर को अच्छे से धुल ली थी और ये इसको बारीक बारीक ऐसे काट कर, बहुत ज़्यादा पतला नहीं काटना है, बस आप इसे मिक्सर जार में भरकर फाइन, एकदम फाइन पेस्ट बना लीजिए। फाइन अगर आप मिक्सर जार में नहीं पीसना चाहते हैं तो आप कद्दूकस भी कर सकते हैं। कद्दू कद्दूकस करने के बाद भी चटनी बहुत ही अच्छी बनती है, तो जैसे आपकी मर्ज़ी। तो ये यहाँ पर देख रहे हैं आप, दो चम्मच में सरसों का तेल रख दी थी गर्म होने के लिए मसाले में। आप ये देख रहे हैं आधा चम्मच खड़ी धनिया, आधा चम्मच सौंफ, मगरैल, जीरा, मेथी अजवाइन, सारे उस खड़े मसालों को मैं यहाँ पर हरी मिर्च नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मुझे लास्ट में लाल मिर्च पाउडर डालना। अगर आप लाल मिर्च पाउडर नहीं डालना चाहते हैं तो आप यहीं पर तीन हरी मिर्च को भी बारीक काट कर डाल दीजिए। बस तड़का हो जाए, ये सारे खड़े मसाले तड़क जाएं, तब आप इसमें इस मतलब फाइन पेस्ट को डाल दीजिए। और ये बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाती है। इसकी खासियत ये है इस चटनी की, आप, आप इसे कम से कम फ्रिज में रखकर दस दिन इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़रा सा भी कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर फ्रिज में नहीं रख रहे हैं तब भी दो से तीन दिन चल जाएगा। तो इस देखिए बात करते करते तड़का मेरा हो गया। बस तड़का हो जाए तो आप ये इसमें फाइन पेस्ट को, टमाटर की प्यूरी को डाल दीजिए। देखिए टमाटर को पीसते समय मैं एक बूंद भी पानी नहीं डाली थी। तो अब जो मिक्सर जार में लगा है उसमें लगभग आप आधे गिलास पानी डालकर उसको पूरा अच्छे से धुलकर फिर से उसमें डाल दीजिए और फ्लेम को मीडियम रखिए। मीडियम फ्लेम पर आप इसे कम से कम पाँच से छः मिनट तक पकाइए और ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं डालना। बस ये आप ये देख रहे हैं ना, मैं दो बड़ी भेली का गुड़ है, गुड़ डाल दे रही हूँ। अगर आप चाहते हैं गुड़ चीनी दोनों डालना तो आप एक भेली गुड़ डालिए और तीन चार चम्मच चीनी डाल दीजिए। मैं तो यहाँ सिर्फ गुड़ डाल रही हूँ क्योंकि गुड़ से स्वाद भी बहुत अच्छा आता है और कलर भी बहुत अच्छा आता है। यहाँ पर मैं आधा चम्मच आधा चम्मच यहाँ पर काला नमक और आधा चम्मच प्लेन नमक और आधा चम्मच सब्जी मसाला डालकर पाँच से छः मिनट तक मीडियम फ्लेम पर बना पका लीजिए। आप ये देख रहे हैं एकदम अच्छे से खौल रहा है और थोड़ी सी किशमिश को अच्छे से धुलकर आप डाल दीजिए। बस सब कुछ पकने के बाद आप इसकी कंसिस्टेंसी देखिए ना, बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखना है ना, बहुत ज़्यादा पतला रखना है। और पानी जब आप इसमें मिलाइएगा ना, बस वही मिक्सर जार को धुलने भर का आधे गिलास से ज़्यादा मत मिलाइएगा, नहीं आपको बहुत ज़्यादा देर तक पकाना पड़ेगा। और जबकि इस चटनी को पकाने के लिए बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है। बस आप ये देख रहे हैं कंसिस्टेंसी इसकी देखिए एकदम ये परफेक्ट है और स्वाद इसका बिल्कुल लाजवाब है। तो इस झटपट बनने वाली रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि आने वाली ठंडी में तो कितने रंग के पराठे बनते हैं, moolikaparatha, gobhi ka paratha, methi ka paratha, आलू के पराठा, सब सारे पराठों के साथ ये चटनी बहुत ही अच्छी लगती है। तो आप ज़रूर बनाइएगा इस झटपट बनने वाली हेल्दी चटनी को, जो बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद ऑल पे टिक कर लीजिएगा ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास में। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं हूँ रोली, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल jeera kitchen में। आज मैं आपके लिए बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी, बच्चों की सबसे फेवरेट namkeen sewai की रेसिपी लेकर आई हूँ। अक्सर हम लोग जब मीठी सेवई बनाते हैं तो बच्चों को नहीं पसंद आता, लेकिन अगर आप उसी सेवई को namkeen sewai के रूप में बनाकर बच्चों को देंगे तो बहुत ही अच्छा उन्हें लगता है। और सबसे बड़ी बात, आप इसमें कई रंग की सब्जियां भी ऐड कर सकते हैं। तो चलिए बताते हैं इस स्वादिष्ट सब्जी namkeen sewai को मैं कैसे बनाई हूँ। आपको हमारा वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करके ऑल पे टिक कर लीजिएगा ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो आप देख रहे हैं ना कितनी अच्छी रंग बिरंगी सब्जियां इसमें इस्तेमाल होगी।
आलू आलू को पतला पतला काट ली हूँ, एक गाजर काट ली हूँ, एक टमाटर काट ली हूँ, शिमला मिर्च है और थोड़ी सी मटर है और प्याज है एक, सबको बारीक काट लिए हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैं ये जो दस रुपये वाली पैकेट की सेवई मिलती है ना, ये दो पैकेट सेवई है। इसमें कम से कम पाँच से छः लोगों के लिए एकदम पर्याप्त नाश्ता बनकर तैयार होता है। सुबह के नाश्ते में आप इसे बनाएंगे ना तो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनता है। तो इसे बस आप ऐसे ही बिना घी तेल डाले रोस्ट मीडियम फ्लेम पर, ताकि उसकी ऑफ स्मेल निकल जाए।
रोस्ट कर लेंगे दो मिनट तक।
मसाले में आप देख रहे हैं एक बड़े चम्मच खड़ी धनिया है, थोड़ी सी दालचीनी है, दो बड़ी इलायची, छोटी इलायची और काली मिर्च। इन सबको मैं पीस लेंगे। देखिए इन ताज़े पिसे हुए मसालों को जब हम डालते हैं तो स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। बस उसके बाद आप देख रहे हैं सरसों के तेल में तड़का लगाएंगे और इसमें मैं राई और थोड़ी जीरा, बारीक कटी हुई हरी मिर्च और करी पत्ते अच्छी क्वांटिटी में डालिएगा। सबको अच्छे से तड़का लगाने के बाद आप प्याज डाल दीजिए। प्याज को ऐसे चला दीजिए अच्छे से हो जाए तब आप इसमें प्याज थोड़ी देर एक मिनट तक लगभग सॉफ्ट हो जाए चलाते रहिएगा मीडियम फ्लेम पर। देखिए आप पूरा समय फ्लेम को मीडियम ही रखिएगा, बहुत ज़्यादा हाई रखेंगे तो नीचे से जलने लग जाता है। तो बस थोड़ी सी प्याज जैसे सॉफ्ट हो जाए तो आप सारी सब्जियों को डाल दीजिए। सब्जियां डालकर इसमें चला दीजिए। देखिए जो हम मसाला तैयार किए हैं ना, अगर आप वो मसाला तुरंत नहीं डालना चाहते हैं तैयार करके पीस के, तो आप जैसे मैगी मसाला होता है उसे डाल सकते हैं, चाउमीन मसाला हो उसे डाल सकते हैं। बच्चे तो और भी मन से खाएंगे क्योंकि उसमें चाउमीन वाला और मैगी वाला ये सब फ्लेवर आएगा। और ये सब भी नहीं डालना चाहते हैं तो आप थोड़ी सी सिर्फ धनिया पाउडर डालिए और थोड़ा सा हल्दी डालिए, यही सब डाल दीजिए, तब भी बहुत अच्छा बनेगा। लेकिन आप जो मसाला मैं तैयार करके डाली हूँ अगर वो डालेंगे तो बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। तो आप देख रहे हैं ना, मैं सारी सब्जियों को अच्छे से भून ले रही हूँ। अभी थोड़ा सा मसाला जो मैं पीसी हूँ वो दरदरा पीसी हूँ, बहुत ही फाइन पाउडर नहीं यहाँ मसाले का इस्तेमाल किया सबको मिलाकर दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे।
नहीं इस्तेमाल किया जाता, बस आप आधा चम्मच हल्दी मिलाइए, फिर अच्छे से मिलाइए।
इससे अच्छे से खुशबू आ जाएगी और सब्जियाँ भी थोड़ी थोड़ी पक जाएगी। बस स्वाद अनुसार नमक डाल दे रही हूँ। आप पहले सब्जियों को एकदम अच्छे से भून लीजिए, क्योंकि फिर उसके बाद देखिए सब्जियाँ भून जाने के बाद रोस्टेड सेवई जो है उसे डाल दे रहे हैं। जो मार्केट में रोस्टेड सेवई मिलती है उसे इसमें नहीं इस्तेमाल करना है। ये जो वाइट वाली सेवई होती है ना, बस इसे ही इस्तेमाल करना। जो ब्राउन कलर की होती है वो वाली नहीं, उसका फिर बनाएंगे तो अच्छा नहीं namkeen sewai बनेगा। इसी की जो वाइट वाली सेवई होती है इसी की namkeen sewai बहुत अच्छी बनती है। बस आप इसे मिला दीजिए। सबसे ज़्यादा इसमें ध्यान देने वाली बात होती है कि पानी बहुत ही हिसाब से डालना पड़ता है। देखिए आप इसे कुकर में भी बना सकते हैं, बस आपका पानी बैलेंस होना चाहिए। एक सीटी में बनकर तैयार हो जाता है। अगर पानी बहुत हिसाब से डाला रहेगा तो कुकर में भी सेवई एकदम खड़ी खिली खिली अच्छे से बनेगी। बस यहाँ पर आप देख रहे हैं मैं इतनी मटेरियल में सिर्फ दो गिलास पानी डाल रही हूँ।
दो गिलास पानी डालकर इसके अच्छे से चलाकर ढक दूँगी। ढकने के बाद आप भी देख रहे हैं कम से कम चार से पाँच मिनट तक ऐसे ही मीडियम फ्लेम पर ढककर छोड़ दी थी, लो टू मीडियम पर। उसके बाद ये देखें पूरी तरह से सेवई एकदम बनकर रेडी हो गई है। बस ऊपर से हरी धनिया डालिए। देखिए पकने के बाद आपको बहुत ज़्यादा इसमें मैश नहीं करना। धनिया डालने के बाद आप उसको करछल से मिला मिला कर वहाँ पर चलाना नहीं है, नहीं तो पूरी सेवई जो है वो टूट टूट कर एकदम बारीक हो जाएगी। तो आप पर प्लेट सर्व करने के बाद आप धनिया डालिए, ऊपर से इसमें नींबू निचोड़िए और सॉस अगर आपको पसंद है तो सॉस डालिए। टोमेटो सॉस के ऊपर से बहुत अच्छा लगता है, बच्चों को ये चीज़ बहुत अच्छी लगती है और बहुत जल्दी बन जाती है। तो आप इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। सुबह सुबह बनाकर। सब्जियां इसमें इतनी ज़्यादा है, ये बहुत ही हेल्दी namkeen sewai बनकर तैयार होती है। तो आप अपने बच्चों को नूडल्स खिलाने की जगह अगर इस namkeen sewai को बनाएंगे, खिलाएंगे तो बहुत ही हेल्दी होगा। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपकी पूरी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। आप इसे ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन के लिए बना सकते हैं, शाम को बना सकते हैं, जब आपका मन हो तब बनाइए, एंजॉय कीजिए। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। बस आप पकने के बाद इसे बार बार चलाइएगा नहीं, नहीं तो सेवई खड़ी खड़ी जो है वो टूट सकती है। ऊपर से सब कुछ गार्निश कीजिए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।